पीछी तंब्रम की गिरिफतारी पर हिमाचल विधान सभा में हंगामा, विपक्ष ने सदन से किया वाक आउट, बदले की भावना से की गई कारवाई, कॉंग्रेस नेताओं को बदनाम कर रही केंद्र की भाश्पा सरकार, हिमाचल विधान सभा के मांसून सद्र के चोथोय दिन की कारवाई में, कॉंग्रेस के नेता मुकेश अगनी होतरी ने भीते रात हुई पूर्व केंद्रिय मंत्री पीछ तंब्रम की गिरिफतारी को लेकर सदन में पॉइंट ऑफ ओडर के आंद्रकत मामला उठाने की की जिसे स्पीकर ने भी ना नोटिस के ऐसे विशो पर चाचा के लिए मना कर दिया पूर्व वित मंत्री और ब्रे मंत्री जो के कांग्रेस पार्टी के बहुत ब्रिश्ट नेता है जिस ठंग से उनको सी बी आई और एडी की एजंसियों ने उनके घर पे दंबिश देखे जो है उनको गृफ्तार किया यह लोग तंत्र की हत्या हुई है हिंदोस्तान में हिंदोस्तान में अगोशित अपातकाल की स्थिति बन गई है हर नेता को तबाह करने के लिए उसके पीछे एडी और सी बी आई जैसी एजंसियां डाली जा रही है और हमारे गपूर बित मंत स्थित्री वो कहीं भागने वाले नहीं हैं वो जो है केस में आई एन एक्स केस जो है मीडिया घ्राने का उसमें उन्होंने हमेशा कॉपरेट किया है पिछले 15-16 महिने से उनको जितनी बार भी अजंसियों ने बलाया उतनी बार वो गए हैं उनका FIR में नाम नहीं था अभी कोई अरोपतर दाखिल नहीं हुआ लेकिन उनको जो है बदले की भावना से जो है रात के अंधेरे में ड्रामटाइज करके अजंसियों को उनके घर फांद के जिस ठंग से ग्रिफ्तार किया कांग्रस पार्टी इसकी घोर निंदा करती है और जिस ठंग से देश के में जो ब्यवस्ता खराब की जा रही है हर व्यक्ति के पिछे हर नेता के पिछे हर पार्टी के नेता के पिछे और कांग्रस की लीडर्शिप को नश्ट करने के लिए यह जो मोदी सरकार ने मोदी और हमें अमित्शा जिस ठंग से जो है यह काम कर रहे हैं उसके उसके चलते आज ह और हमें सुन baru में यह मसला उठाया है कि यह तूर तरीके जो हैं हिंदूस्थान के लिए जो है नहीं है और अजादी के शतर साल बार देश में ऐसे या महहौ собой बनाया जाएगा आराजक्ता पैदा कर दी जाएगी गुंडागर्दी का महाल कर दिया जाएगा सरकार प्रयोजित गुंडागर्दी एysis ये कि एक इतने शजन और इतने बढ़े नेता के कि खराब जो है आप कारवाई करें आप उनकी शुक्रवार को बेल अप्लिकेशन लगी है बेल अप्लिकेशन रिजेक्ट हो जाती तो आप उनको इरासत में ले लेते और वो कहीं भी देश भाग नहीं रहें हैं उन्होंने कल भी प्रेस कांफरेंस की लेकिन सरकार के मनसूब सिर्फ कांग्रेस पार्टी के नेताओं को बदनाम करने के हैं इसलिए आज हमने हाउस में भी ये मसला उठाया और कांग्रेस विधायक दल इसकी निंदा करता है और कांग्रेस पार्टी इसके खलाब अंदोलित रहेगी